नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? हम एक बार फिर से हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ और आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। DSSSB की तरफ से आज की डेट में भी काफ़ी बड़े RESULT NOTICE जारी किए गए हैं। आज है 6 जनवरी 2022, समय हो चुका है शाम के छह बज के और पैंतीस मिनट। 10 नए नोटिस जारी किए गए हैं DSSSB की तरफ से। काफ़ी बड़े RESULT इसमें शामिल हैं और teachers और नॉन टीचिंग, टीचिंग और नॉन टीचिंग दोनों तरह के RESULT अनाउंस किए गए हैं। तो ठीक है, सभी नोटिस बिल्कुल विस्तार से आपको इस वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड कराएंगे। आप वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक जरूर से जरूर देखें और DSSSB की LATEST UPDATE सबसे पहले पाने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो ठीक है दोस्तों, अब शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। सबसे पहले आप सामने ये देखिए, एक फाइनल RESULT आज भी अनाउंस किया गया है DSSSB की तरफ से। पोस्ट कोड सत्तावन बटे इक्कीस tgt पंजाबी फीमेल का फाइनल RESULT अनाउंस कर दिया गया है आज 6 जनवरी 2022 को। बड़ी ही अच्छी अपडेट है। टोटल चार सौ बानवे वैकेंसियां आई थी और ये देखिए अनरिजर्व्ड कैटेगरी से 21 कैंडिडेट का यहाँ सिलेक्शन किया गया है, ओबीसी कैटेगरी से 2, एससी कैटेगरी से 48 कैंडिडेट का सिलेक्शन किया गया है, ईडब्ल्यूएस से निल, एसटी से निल, पीडब्ल्यूडी ओएच कैटेगरी से एक कैंडिडेट का यहाँ सिलेक्शन किया गया है। और जो इनकी कट ऑफ रही वो कुछ इस प्रकार से, अनरिजर्व चौरासी पॉइंट तीन छः, ओबीसी अठहत्तर पॉइंट तीन चार, एससी की बासठ पॉइंट एक चार, ST non qualified, EWS nil, PHOH बयासी पॉइंट पाँच तीन, पीएचबीएच नॉन क्वालिफाइड। और जहां तक इनके वेटिंग पैनल लिस्ट की बात है वो भी जारी कर दिया गया है। तो ये देखिए वेटिंग पैनल में शायद कोई कैंडिडेट है ही नहीं, किसी का रोल नंबर यहाँ नहीं दिया गया है। आगे देखिए दोस्तों, अगला नोटिस रिजेक्शन नोटिस है tgt Punjabi female post code सत्तावन बटा इक्कीस से जुड़ा हुआ ही। तो यहाँ आप देखेंगे तो ये 4 कैंडिडेट है जिनका कैंडिडेट रिजेक्ट कर दिया गया है, रीजन यहाँ दे दिया गया है, आप ये देख सकते हैं। और इसी के साथ साथ बड़ा RESULT और अनाउंस किया गया है, RESULT या कट ऑफ जारी कर दी गई है। tgt mathematics male post code अड़तीस बटे इक्कीस की कट ऑफ भी जारी कर दी गई है और कैंडिडेट को डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए बोल दिया गया है। इसकी इंफॉर्मेशन मैंने दिन में आपको प्रोवाइड करा दी थी, हो सकता है उसी समय आपने अपने मार्क्स चेक कर लिए हों, पर उस समय ये नोटिस जारी नहीं किया गया था, मार्क्स अपलोड हो गए थे ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो अब नोटिस भी देख लीजिए, इसमें कट ऑफ भी देखने को हमें मिल जाएगी। टोटल 988 वैकेंसियां आई थी tgt मैथमेटिक्स मेल की, जिसमें ईडब्ल्यूएस के उनचास, अनरिजर्व के 388, ओबीसी के 211, एससी के एक सौ सतानवे, एसटी की 143, जिसमें पीडब्ल्यूडी ओएच की 20 और वीएच की 20 वैकेंसियां भी शामिल थी। अब इन सभी कैंडिडेट्स का 9672 कैंडिडेट्स का जिन्होंने ये एग्जाम 2/9/2021 और 4/9/2021 को दिया था, मार्क्स जारी कर दिए गए हैं। तो ये सभी candidate DSSSB online dot N I C dot in पे अपने अकाउंट में लॉगिन करके मार्क्स चेक कर सकते हैं। टोटल 741 कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट किया गया है इन कट ऑफ मार्क्स के अकॉर्डिंग अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए। ये देखिए कट ऑफ अनरिजर्व की अस्सी पॉइंट आठ आठ, ओबीसी की तिहत्तर पॉइंट छः चार, एससी की बासठ पॉइंट सात चार, एसटी की चौंसठ पॉइंट दो दो और पीडब्ल्यूडी की पिचहत्तर पॉइंट तीन आठ। और ये कैंडिडेट अपने डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं 11 जनवरी 2022 से और 25 जनवरी 2022 तक। इसके बाद चलते हैं आज के अगले नोटिस की तरफ। सप्लीमेंट्री RESULT नंबर तेरह सौ उनतालीस।
नर्सिंग ऑफिसर पोस्ट कोड तीन बटे अठारह से जुड़ा हुआ ये सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी किया गया है, तो आप ये देख सकते हैं अनरिजर्व कैटेगरी से एक ये कैंडिडेट है। और जो अब इनकी कट ऑफ है वो कुछ इस प्रकार से है, ये देखिए अनरिजर्व 120.9, ओबीसी 95.65, एससी 106.19, एसटी 98.55, एक्स सर्विसमैन 70.35, पीएच ओएच ओएल की 60.17। इसके बाद आज का अगला NOTICE, NOTICE number 1338, junior auditor LDC post code पैंसठ बटे चौदह से जुड़ा हुआ है। यहाँ एक कैंडिडेट है, इनके ये डॉक्यूमेंट पेंडिंग में है, तो इन कैंडिडेट को अपने ये पेंडिंग डॉक्यूमेंट अपलोड करने का एक मौका और दिया जा रहा है 6 जनवरी 2022 से और 15 जनवरी 2022 तक। इसके बाद आज का अगला NOTICE, NOTICE number 90, Notice for release of marks and shortlisting of candidates for TL2 exam for the post of inspecting officer in labour department, post code बयालीस बटे बीस। तो दोस्तों पोस्ट कोड बयालीस बटे बीस के टीयर 1 का रिजल्ट अनाउंस कर दिया गया है और कैंडिडेट्स को टीयर 2 एग्जाम के लिए शॉर्टलिस्ट कर दिया गया है। टोटल यहाँ 11 वैकेंसियां थी, ईडब्ल्यूएस की एक, अनरिजर्व के साथ ओबीसी की 2 और एससी की एक। 16 अक्टूबर 2021 को ये एग्जाम कंडक्ट कराया गया। 331 कैंडिडेट ने एग्जाम दिया था। अब इन सभी 331 कैंडिडेट्स के marks D triple S B online dot N I C dot in पर जारी कर दिए गए हैं। कैंडिडेट अपने अकाउंट में लॉगिन करके मार्क्स चेक कर सकते हैं। तो बाकी ये देखिए, ये पूरी लिस्ट दे दी गई है। 108 कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट किया गया है टीएल टू एग्जाम के लिए। वो है कुछ इस प्रकार से। ईडब्ल्यूएस की एक वैकेंसी के लिए 4 कैंडिडेट हैं, कट ऑफ रही है 80.75। अनरिजर्व के साथ वैकेंसी के लिए बेहतर कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट किया गया है टीएल टू के लिए, कट ऑफ रही है 80। ओबीसी के दो वैकेंसियों के लिए 29, कट ऑफ रही है 70.25। एससी की एक वैकेंसी के लिए 31, कट ऑफ रही है 60 और पीडब्ल्यूडी वीएच की एक वैकेंसी के लिए एक और कट ऑफ रही है 103। तो ये आप देख सकते हैं। इसके बाद चलते हैं आज के अगले NOTICE की तरफ। ये है NOTICE नंबर 88, सब्जेक्ट है notice for declaration of marks and calling of e dossier for the post of Hindi translator cum assistant. Post code पंद्रह बटे बीस की कट ऑफ जारी कर दी गई है। ये आप देख सकते हैं 54 कैंडिडेट ने ये एग्जाम 24 नवंबर 2021 को दिया था। इन सभी के marks D triple S B online dot N I C dot in पर जारी कर दिए गए हैं। कैंडिडेट अपने अकाउंट में लॉगिन करके मार्क्स चेक कर सकते हैं। बाकी डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए कैंडिडेट्स को बोला गया है इन कट ऑफ मार्क्स के अकॉर्डिंग, जो कि है इक्यानवे पॉइंट दो पाँच और दो सौ में से हैं। और जो शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट हैं उन्हें अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे 6 जनवरी 2022 से 20 जनवरी 2022 तक, 15 दिन का समय दिया जा रहा है। आज का अंतिम NOTICE, NOTICE number 89, notice for release of marks and short listing of candidates for the skill test for the post of Almad in labour department, post code चालीस बटे बीस के लिए कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट किया गया है स्किल टेस्ट के लिए। अब इनका स्किल टेस्ट होना है। यहाँ 6 वैकेंसियां थी, 5 अनरिजर्व, 1 ओबीसी। तो ये आप देख सकते हैं टोटल तैंतीस सौ तिरानवे कैंडिडेट ने ये एग्जाम 16 अक्टूबर 2021 को दिया था। अब इन सभी के मार्क्स जारी कर दिए गए हैं, टीयर 1 के मार्क्स। ये सभी candidate D triple S B online dot N I C dot in पे अपने अकाउंट में लॉगिन करके मार्क्स चेक कर सकते हैं। तो जितने कैंडिडेट शॉर्ट लिस्ट किए गए हैं उनकी जानकारी यहाँ दे दी गई। टोटल 100 कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट किया गया है स्किल टेस्ट के लिए। वैकेंसी के अकॉर्डिंग किए गए हैं। ये देखिए टोटल छह वैकेंसीज के लिए सौ कैंडिडेट शॉर्ट लिस्ट किए गए हैं इन कट ऑफ मार्क्स के अकॉर्डिंग। अनरिजर्व की पांच वैकेंसियों के लिए इकहत्तर कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट किया गया है, कट ऑफ रही है एक सौ चालीस पॉइंट पाँच। ओबीसी की एक वैकेंसी के लिए पैंतीस कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट किया गया है, जिनमें से इक्कीस अनरिजर्व कैटेगरी से हैं, कट ऑफ रही है एक सौ अड़तीस पॉइंट एक आठ। और पीडब्ल्यूडी ओएच की एक वैकेंसी के लिए पंद्रह कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट किया गया, स्किल टेस्ट के लिए कट ऑफ रही है निन्यानवे पॉइंट दो तीन। तो ठीक है दोस्तों, ये अपडेट आज की डेट में DSSSB की तरफ से निकल के आई थी, जो आपको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड कराई गई। वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे लाइक और शेयर करें। तो ठीक है, आज अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। तो काफ़ी सारे कैंडिडेट्स परेशान हैं, हमें कहां जाके RESULT चेक करना है, तो इस वीडियो में भी मैं आपको बता देता हूं। आप अपना result DSSSB online dot N I C dot in इस वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हैं। इसी वेबसाइट पे आपने आवेदन किया था जिस समय ये recruitment आई थी। तो यहाँ आपको साइन इन पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप साइन इन पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा कुछ इस तरह से। यहाँ आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है, टेंथ का रोल नंबर, टेंथ का पासिंग ईयर और जो आपका पासवर्ड है वो आपको यहाँ फिल करना है, और जो ये नीचे कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है यहाँ डाल के और साइन इन करना है। साइन इन करने के बाद यहाँ ऊपर एक रिजल्ट्स का सेक्शन आपको देखने को मिलेगा, उस पर क्लिक करना है और जो पोस्ट कोड थी आपका या जो आपका एग्जाम था वो वहां से सिलेक्ट कीजिए, आपका RESULT आपको दिखाई दे जाएगा। बाकी अगर आप पासवर्ड भूल गए हैं, आपको ध्यान नहीं है, तो यहाँ नीचे फॉरगेट पासवर्ड लिखा हुआ दिखाई देगा, आप इस पर क्लिक कीजिए। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। वहां पे आपसे आपकी डिटेल्स मांगी जाएंगी, वो डिटेल आपको फिल करनी है। फिर आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है और रजिस्टर्ड ईमेल आईडी है, वहां पे एक ओटीपी आपको सेंड कर दिया जाएगा। उस ओटीपी के माध्यम से आप अपना पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं और पासवर्ड रीसेट करने के बाद लॉगिन करके RESULT आप चेक कर पाएंगे। ये देखिए इस तरह से ऑप्शंस आपके सामने आएंगे। Tenth date of birth, tenth class का रोल नंबर और पासिंग ईयर यहाँ डाल के get OTP on your registered mobile number, email to reset password, इस पे क्लिक करना होगा।